हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को priya'r kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी देखिए हमने बनाया है ये जो Pui saag होता है, Pui saag का सब्जी, कोई सा भी साग हो, साग तो हेल्दी होता ही है। तो चलिए देख लेते हैं ये Pui saag का सब्जी कैसे हमने बनाया है। एकदम सिंपल तरीका से बनाया है। और ये जो साग का सब्जी गर्मा गर्म चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है। अगर ये साग का सब्जी रहेगा तो चावल के साथ और कुछ नहीं लगेगा, खाली ये साग का सब्जी से ही जो है आप मतलब खाना खा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं ये साग का सब्जी बनाने के लिए क्या-क्या सामान चाहिए और हमने कैसे ये साग का सब्जी को बनाया है इतना टेस्टी और हेल्दी। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये है Pui saag, ये यही जो साग है इसी का सब्जी हमने बनाया है। तो कुछ देखने के लिए इस तरह से है। तो इसका पत्ता को हम अलग कर लेंगे और ये जो डंठल जैसा है इसको अलग कर लेंगे। तो ये जो ड्रम स्टिक के तरह होता है सोजना, उसी के तरह होता है। तो इसका पत्ता को हम अलग काटेंगे और ये जो डंठल है इसको अलग काटेंगे। तो दोनों को तो इधर देखिए हमने जो है सब साग को काट लिया है, उसका साथ जो डंठल था उसको भी हमने काट लिया है। और इस साग का सब्जी में देने के लिए हमने जो है यहाँ पे को मतलब वो जो पक्का वाला जो कद्दू होता है, पम्पकिन जिसको बोलते हैं, तो ये है वो पम्पकिन थोड़ा सा काटे हैं। और आलू देखिए इस साइज का छोटा-छोटा करके हमने जो है ये पम्पकिन और आलू को काट लिए हैं। तो ये सबको काट के जो है हमने धो लिया है और इसको इधर रखते हैं। और इधर जो है हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई जो है ऑलरेडी गर्म हो गया, तो इसमें हमने दो चम्मच के करीब सरसों का तेल दिए हैं। हम जो है सरसों का तेल में ज़्यादातर खाना बनाती हूँ तो इसलिए सरसों का तेल दिए हैं। तो तेल गर्म हो गया था। इसमें देखिए अभी मैं दे रही हूँ एक तेज़पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा हाफ चम्मच के करीब पाँच फोड़न। पाँच फोड़न मतलब जो है जीरा, सरसों, मेथी, काला जीरा, अजवाइन, ये सबको मिला के जो है पाँच फोड़न बनता है। तो यही है पाँच फोड़न। तो थोड़ा सा ये फ्राई हो गया था। फ्राई हो जाने के बाद इसमें जो है आलू और वो जो पम्पकिन को काट के रखे थे उसको डाल देंगे। डाल के थोड़ा सा जो है लाल लाल करके फ्राई कर लेंगे। तो चलिए, तो इधर देखिए आलू और पम्पकिन जो है फ्राई हो गया था। तो इसमें हम हाफ चम्मच के करीब अदरक का पेस्ट देंगे दे के, और इसमें जो है एक चम्मच के करीब डेढ़ मतलब जीरा पाउडर दे के दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये पम्पकिन तो ऑलरेडी आलू और पम्पकिन जो है फ्राई हो गया था लाल लाल करके, तो उसके बाद अदरक जीरा देकर भी फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद ये जो डंठल के जैसा है इसको काट के रखे थे इसको भी डाल देंगे। डाल के इसको भी जो है थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ये जब थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब उसके बाद इसमें दे देंगे हल्दी पाउडर। अब हल्दी पाउडर मतलब थोड़ा सा क्वांटिटी के हिसाब से दीजिएगा।
मेरा पास जितना मैं साग का सब्ज़ी बना रही हूँ उस हिसाब से तो एक चम्मच ही काफ़ी है। तो एक चम्मच जो है हल्दी पाउडर दिए हैं। हल्दी पाउडर देने के बाद इसमें जो है अभी मिर्च पाउडर दे देंगे। मिर्च का पाउडर और हल्दी पाउडर दोनों को एक ही साथ में फ्राई कर लेंगे। ये जब अच्छे से फ्राई हो जाए, इसमें जो सरसों का पेस्ट हम रखे हैं, एक चम्मच के करीब सरसों का पेस्ट देंगे। तो सरसों का पेस्ट देकर भी इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और सरसों का पेस्ट जो है मतलब ज़्यादा फ्राई नहीं करना चाहिए, जो है खूब कम समय में ही जो है सरसों का पेस्ट फ्राई हो जाता है। इसको फ्राई होने में टाइम नहीं लगता है। तो सरसों का पेस्ट जैसे ही फ्राई हो गया तो अभी देखिए इसमें जो है मैं वो साग को अलग करके काट के रखे थे उसको डाल दिए हैं। डाल के जो है अभी इसको चलाते रहेंगे। तो साग जो है थोड़ा देर में ही, थोड़ी देर में ही जो है कम हो जाएगा। तो चलिए अभी थो, थोड़ा सा कम हो जाएगा, फिर इसमें डाल देंगे। ऐसे ही करके जो है साग को थोड़ा सा कम कर लेंगे। और अभी तक इसमें हमने नमक का, नमक नहीं दिया है, तो जब साग कम हो जाएगा तब इसमें जो है नमक देंगे। तो चलिए अभी साग को चलाते हुए जो है थोड़ा सा कम कर लेते हैं।
तो इधर देखिए हम जो है साग को चलाते हुए कम कर लिया है और साग का कच्चापन भी निकल गया है। तो अभी इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करके जो है ढक्कन लगा के इसको छोड़ देंगे। तो नमक जैसे ही साग में पड़ेगा तो साग जो है पानी छोड़ना स्टार्ट कर देता है और इसीलिए नमक हम लास्ट में दिए हैं ताकि साग का क्वांटिटी थोड़ा सा कम हो जाए, उसके बाद दीजिए। नहीं तो क्या है साग तो पहले थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, नमक दे देंगे तो नमक जो है सब्जी में ज़्यादा हो जाने का चांस रहता है। तो इसीलिए सब साग जब कम हो जाए उसके बाद जो है नमक दीजिए तो ठीक रहता है। तो देखिए नमक जैसे ही साग में पड़ा तो जो पानी कितना छोड़ दिया है, तो इसको जो है अभी ढक्कन ला के बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। तो अभी देखिए साग जो है बॉयल हो गया है और पानी भी थोड़ा सा कम हो गया है, सूख गया है। और इसमें हम बिल्कुल पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। साग में से जो पानी निकला है उसी पानी में जो है ये बॉयल हो गया है। तो अभी जो है ये पम्पकिन और आलू को जो है थोड़ा सा करची के मदद से मैश कर देंगे। मैश करने के बाद देखिए एकदम पूरा सूख गया है। तो अभी लटपटा जैसा बन गया है। तो ये साग का सब्जी भी जो है बन गया है। तो ये साग का सब्जी हमने जो है एकदम सिंपल तरीके से बनाया है, ज़्यादा मसाला का भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
कीजिए।
अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करना ना भूलिए।
फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। अगर आप ये चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन घंटी है उसको भी क्लिक कीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपका फ़ोन में सबसे पहले पहुँच जाएगा। तो चलिए इसको हमने जो है निकाल लिया, देखने के लिए कुछ इस तरह से लग रहा है। तो आप लोग भी घर में बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ट्राई करके कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक bye bye and thank you.
बाय।